जय हिंद, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो हम सभी जानेंगे V R O GREF centre Pune electrician trade के लिए कॉल लेटर इशू कर दिया गया है रिटर्न एग्जाम के लिए। कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आप सबको ले जाने हैं, अगला प्रोसेस क्या होगा और कैटेगरी वाइज आप सब कट ऑफ के लिए कह रहे थे। मैंने आप सबको बताया था कट ऑफ कोई भी नहीं बनने वाली, जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट होंगे जिनके डॉक्यूमेंट्स रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उन सब का कॉल लेटर इशू किया जाएगा रिटर्न टेस्ट के लिए। तो आप सभी अपना लिस्ट में नाम भी देख सकते हैं, आपका नाम है या नहीं है, और यदि नहीं आता है तो क्या करना है वो भी मैं इस वीडियो के ज़रिए आप सबको बताने वाला हूँ। आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन अपडेट आप तक बहुत ही जल्द आसानी से पहुँच सके। तो फुल्ली डिटेल्स में इस वीडियो में हम सभी जानने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को हम सभी। पहले हम देखेंगे आप सब आप सबकी लिस्ट जो आपको वी आर ओ की ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मिल जाएगी। रिटर्न एग्जाम के लिए आप लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है। तो शॉर्ट लिस्ट के लिए मैंने आप सबको ये बताया था प्रीवियस वीडियोस में भी और अभी स्टार्टिंग में भी बताया है कट ऑफ मार्क्स के लिए ऑल एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पे मेंशन है आप सबका। इसका मतलब ये है जिनका भी डॉक्यूमेंट क्लियर था, कोई दिक्कत नहीं है, उन सब का एडमिट कार्ड इशू किया गया है। और जिनको भी ऐसा लगता है मेरा भी एडमिट कार्ड इशू होना था, मेरा एडमिट कार्ड नहीं आया है, उन सबको क्या करना चाहिए, आप सब 10 से 4 के बीच में कांटेक्ट नंबर या जो मेंशन है इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं यदि आपका एडमिट कार्ड नहीं आया है और आपका मार्कशीट मीन्स जो जो आप सबने डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं क्लियर है तो आप इन पे कॉल करके जानकारी कर सकते हैं और हो सकता है यदि क्लियर है तो आप सबका एडमिट कार्ड इशू कर दिया जाए। ये जिनका एडमिट कार्ड मीन्स इस लिस्ट में नाम नहीं आया है। अब जिनका इस लिस्ट में नाम है, एडमिट कार्ड नहीं आता है, हो सकता है पाँच से छः दिन में एकदम क्लियर है, आ जाएगा। यदि नहीं आता है तो आप सबको, जैसा मैं प्रीवियस में बताता आ रहा हूँ आप सबको, आप सबको यहाँ पे जो लिस्ट मेंशन है इसका पहला पेज और जहाँ पे आपका नाम मेंशन है उसका प्रिंट आउट आपको निकलवा के लेकर के जाना होगा। वहाँ पे आप सबका एडमिट कार्ड बन जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती, ठीक है। तो एडवर्टाइजमेंट नंबर ज़ीरो थ्री स्लैश दो हज़ार बाईस में एक ही केवल बचा था जो आप सबका कॉल लेटर इशू कर दिया गया है रिटर्न एग्जाम के लिए। अब दूसरे आ, दूसरी बात ये है जो रिपोर्टिंग टाइम है आप सबका, ये आपका सुबह आठ बजे का रिपोर्टिंग टाइम तीन अप्रैल 2023 मंडे को, ठीक है। ये आपका जो एग्जाम सेंटर है B N gate Dhanori road GREF centre Dighi camp, आप सबका ये एग्ज़ाम सेंटर है। यहाँ पे आप सबको सुबह में पहुँचना होगा। यदि कुछ लेट भी हो जाते हैं आप आधे घंटे पंद्रह मिनट तो आप आराम से जाइएगा। थोड़ा लेट ही आप सबका लाइक नौ या दस बजे से ही एग्ज़ाम कराया जाता है। आप सबको ये नहीं सोचना मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ तो जाऊँ या ना जाऊँ, आपको जाना ज़रूर है, ठीक है। अब दूसरी बात आ जाती है आपका इंपॉर्टेंट नोट्स की। यहाँ पे जो मेंशन है तो ये जो आपका मेंशन है यहाँ पे दिया हुआ है आप सबका लिखा है आपका please see important notes and end of the list. यहाँ पे है, आप सबको फेस मास्क लेकर के जाना होगा, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी होगी, जो ये आपका नॉर्मल है, सबको ये करना ही पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है candidate must carry blue pen, blue ball pen, clipboard and small transparent water bottle only to the exam hall. Means यही आपको ले जाना है और कुछ आपको नहीं ले जाना है। आपको कोई स्मार्ट वॉच है वो भी आपको नहीं ले जाना है एग्ज़ाम सेंटर में, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे कैटेगरी वाइज आप सबका नेम मेंशन है। यहाँ पे सर्च, सर्च वाला ये ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आप अपना नेम मेंशन करके भी आप देख सकते हैं आपका नाम है या नहीं है। या तो आप चाहें तो पूरी लिस्ट ऐसे करके या ऐसे भी आप सभी अपना नाम देख सकते हैं। यहाँ पे आपका नाम मेंशन है, नाम के सामने ही आपका फादर का नेम भी मेंशन है, ठीक है। तो ये आप सबका अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग सब मेंशन है, इससे कुछ वो नहीं है, ये आपका ओनली रिटर्न के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है। यदि इसमें आपका नाम नहीं है, टोटल जो पंद्रह सौ कुछ कैंडिडेट बुलाए गए हैं इनमें नाम नहीं है, आपने फॉर्म अप्लाई किया है, तो आप सभी अपने जानकारी के लिए इन दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। कॉल का टाइम मैंने आप सबको बताया ही है, मॉर्निंग में दस से आप शाम चार तक कॉल कर सकते हैं। दो से तीन बार करेंगे वैसे ही पिक हो जाएगा, प्रॉब्लम आपकी नहीं होगी, ठीक है। दूसरी बात एक या तो ये कर सकते हैं आप रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू आपने अपना जो फॉर्म फिलअप किया है वो आपका होगा, अपने फ़ोटो अपने तस्वीर होगी, उसको भी आप रजिस्टर रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू ये जो आपका जहाँ पे आपने फॉर्म फिलअप मीन्स भेजा है वहाँ पे आप भेजेंगे मीन्स इस पते पे, तब भी हो सकता है आपका एडमिट कार्ड इशू कर दिया जाए। तो ये आप बहुत जल्द ही करेंगे, लेकिन इसको करने से पहले आपको कांटेक्ट ज़रूर कर लेना होगा, ठीक है। तो आप हंड्रेड में से इतना मान के चलिए नाइन्टी परसेंट श्योर है, यदि आपका सब कुछ क्लियर रहा होगा, बाई मिस्टेक कुछ हो गया होगा, नहीं भेजा गया होगा, तो आपका कॉल लेटर इशू कर दिया जाए। तो ये आप ज़रूर करेंगे जिनका भी कॉल लेटर नहीं आया है और जिनका भी नाम आ गया है उनके लिए हार्दिक शुभकामनाएं। मेहनत आप सभी करते रहें और अपने रिटर्न एग्जाम पे टाइम पे पहुँचे और क्वालिफाई करें, ठीक है। और जो नेक्स्ट आप सबके प्रोसेस होने वाले हैं वो बहुत ही जल्द आप सबके हो जाएंगे। जैसे आप सबका ऑपरेटर, कम्युनिकेशन, कुक, इन तीनों का लगभग साथ ही में ज्वाइनिंग होगा, साथ ही में पीटी और प्रैक्टिकल टेस्ट, पीटी और प्रैक्टिकल टेस्ट भी हो जाएगा। तो आप सभी अपना प्रिपरेशन करते रहें और कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।